दोस्तों, अब हमारा indian navy में midget submarine को इस्तेमाल किया जाएगा। तो ये midget submarine का मतलब ये होता है कि मिडिट मतलब छोटा सबमरीन, जो कि छोटा पनडुब्बी होता है, और इसे हमारा indian navy का रिक्वायर्ड के मुताबिक हमारा भारत में ही डेवलप या मैन्युफैक्चर किया जाएगा और ये सारे अत्याधुनिक टेक्नोलॉजी से लेस होगा। जी हाँ दोस्त, तो आप सोच रहे होंगे कि इतना छोटा सबमरीन हमारा indian navy में क्या काम आएगा। हमारा indian navy के तरफ से ये सबमरीन को स्विमर डिलीवरी वेसल के रूप में व्यवहार किया जाएगा, जो कि हमारा indian navy के द्वारा conducting under water special operation के लिए इस्तेमाल किया जाएगा। यदि आप हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो तुरंत करवा दीजिए, इसमें से आपको कोई पैसा नहीं लगेगा और हमारा अपडेट आपके पास पहुंचता रहेगा। हमारा indian navy के लिए इस तरह सबमरीन डेवलप करने के लिए 2014 में डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल के द्वारा एक बिल पास किया गया था, जिसका मोटो था हमारा इंडिया में इंडिजिनस टेक्नोलॉजी में हमारा भारत में ही ऐसा दो सबमरीन को डेवलप किया जाए, जिसके लिए हमारा भारत के तरफ से करीब 2000 करोड़ बजट रखा गया था। और अब इसे हमारा भारत में ही खुद का कंपनी हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड के द्वारा डेवलप किया जा रहा है। ये एक डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीन होगा और इसे प्राइमरली हमारा indian navy का स्पेशल फोर्स मार्कोस, जो कि मैरीन कमांड होता है, वो ही इस्तेमाल करेगा। जैसे कि तीनों सेना में अपना अपना स्पेशल फोर्स होता है, जैसे कि हमारा एयरफोर्स में गरुड़ फोर्स होता है और लैंड फोर्स में पारा एसएफ होता है। इसी तरह indian navy में मार्कोस कमांडो होते हैं। मार्कोस मतलब मैरीन होता है, मैरीन कमांडो। और हमारा भारत में ये जो दो midget submarine को डेवलप किया जा रहा है, इसके अंदर 8 से 25 ट्रूप्स या कमांडो एक साथ जा सकते हैं और ये कमांडो दुनिया का सबसे हाईटेक हथियारों से लैस होंगे। इस सबमरीन में मौजूद कमांडो कुछ इस तरीके से ऑपरेशन करेंगे, जैसे इसमें सवार होकर हमारा कुछ ट्रूप्स या कमांडो जाएंगे और पानी के अंदर ही इस सबमरीन से बाहर निकलेंगे और पानी के अंदर ही डूबता हुआ अपना मिशन को कामयाबी भी करेंगे। ये जो टेक्नोलॉजी है ये आजकल का टेक्नोलॉजी नहीं है। इसी तरह टेक्नोलॉजी बिल्कुल वर्ल्ड वार टू में भी इस्तेमाल किया जा रहा था। हालांकि आज के टेक्नोलॉजी के अनुसार वो थोड़ा लो टेक्नोलॉजी था और इस प्रोजेक्ट के थ्रू पहली बार हमारा indian navy में इस तरह का सबमरीन को इस्तेमाल किया जाएगा। आपके जानकारी के लिए बता दें कि अभी इस तरह का सबमरीन पाकिस्तान भी इस्तेमाल कर रहा है, जो कि उन्नीस सौ नब्बे पंचानबे के बीच पाकिस्तान के द्वारा इटली से खरीदा गया था और ये पाकिस्तान नेवी में काफ़ी पुराना हो गया है, इस वजह से इसे अभी रिटायर किया जाएगा, जो कि इटली का Cosmos M G one one zero class का है। और ये सुनने को मिल रहा है कि पाकिस्तान की तरफ से जब ये रिटायर हो जाएगा तो इसके बदले एक छोटा सबमरीन बिल्कुल लिया जा रहा है, जिसका पूरा लेंथ 55 फीट होगा, जो कि पाकिस्तान का पहले इस्तेमाल होने वाला Cosmos M G one one zero class submarine से भी बहुत छोटा है। इसके अंदर 8 से 14 सोल्जर्स बैठ के जा सकते हैं। और हमारा indian navy के द्वारा ये कहा जा रहा है कि ये दो सबमरीन हमारा indian navy में इंक्लूड होने के बाद और इसी तरह सबमरीन हिंदुस्तान शिपयार्ड लिमिटेड को डेवलप करने के लिए भी ऑर्डर दिया जाएगा। ये सबमरीन का ऑपरेशन लिमिट बहुत ही ज़्यादा लिमिटेड है और ये सबमरीन नेवी का कोवर्ट ऑपरेशन के लिए बहुत खतरनाक साबित होता है। आशा करते हैं जल्द से जल्द ये हमारा indian navy में इंक्लूड हो जाए। आशा करते हैं ये topic आपको जरूर अच्छा लगा होगा। इसके ऊपर मुझे कमेंट कर सकते हैं, वीडियो को शेयर कीजिए। जय भारत, जय हिंद।